हेलो गाईज, कैसे हो आप सभी लोग, I hope आप अच्छे होंगे, तो मेरा न्यू ब्लॉग आ चुका है, और आज मैं आपको गुमाने वादी हूँ, सैंस धारा पर हमारा यहाँ शूट है, तो मैंने सोज़ा एक छोटा सा ब्लॉग बना लेते हैं, आप लोगों को दिखाते है यहाँ का नजारा कैसा है, तो चलिए हम आपको लेके चलते हैं अपने रूम में, हम रूम दिखाते हूँ आपको, हमने रूम ले लिया है, हम जस्ट अभी पहुँचे हैं आपर, चलिए दिखाते हूँ आपको रूम तो गाइस यह हमारा रूम काफी प्यारा रूम है यह आराम फरमा रहे हैं चलिए आपको बाहर का नजारा दिखा गया सो हम लोग बहार आ चुके हैं और अभी हम पहले लोकेशन चेक करेंगे कहाँ पर शूट करना है कहाँ पर नहीं देन उसके बाद हम शूट करेंगे और यह बिजी हैं अभी फोन पर बाकी आपको लोकेशन दिखाती हो में देखो यहां कितने बंदर है यह हमारी वीडियो देखना है बहां जा रहे है एक बंदर तो पोल्ड रिंग पी रहा है विदी खाते है पाता नहीं शूट करने कि देखेंगे यह नी एक और आ रहा है एक बंदर आ रहा है एक बंदर बंदर तो गाइस हमारा पहला जो सीन था वो कंप्लीट हो गया है और मैं पूरी भीग चुकी हूँ आज बहुत महनत किये भी जा रहा है और अभी हमारा एक और थाड़ी पहन के सूट होगा बतला अभी एक ही कंप्लीट होगा है अभी बज़ा हुआ है चलिए आपको आजे दिखाती हूँ नेक्स साड़ी पहन कर आउँगी फिर आपको टिखाती हूँआ हुआ हमारा शूट कंप्लीट हो गया है और अभी कृष्णा थोड़ी देर के लिए फ्री होगा है मतब जब तर विचारे मेरी वीडियो ही बना रहे है तो अब हम इस टाइम नहाने के लिए हैं हाबर मतब सिर्फ यह नहा रहे हैं मैं नहाँगी मैं तो अल्रेडी नहानी इस टाइम कोई भी नहीं है एक लड़की है वहाँ जो अपना शूट कर रही है बागी हम ही है यहाबर अब हम लोग अपने रूम में बापस आ गए हैं और मैंने चेंज वगेरा कर लिया है हमारा शूट अल्मोस्ट कंप्लीट हो चुका है बहुत जल्द आप लोगों के पास हमारी वीडियो मिल जाएगी तो प्लीज जादा से जादा उसको प्यार देना और अभी हमें मौर्णिंग में एक और वीडियो शूट करनी है तो उसका भी हम आपको दिखाएंगे कल सुबह को अभी हम खाना खा रहे हैं खाना खाना खाने को दिखाते हैं हमने मंगा है मंचूरियन क्रिश्ना का फेबरेट और यह रायता पनीर डाल मखनी रोटी चावल ठीक है गाइस गुड़ नाइट कल सुबह को मिलते हैं बाई गुड़ मॉनिंग गाइस तो सुबह के नो बजरे हम उठ चुके हैं और जैसे हमने प्लैन किया था कि हम सुबह को मॉर्णिंग में शूट करेंगे तो लगता है वो कैंसल होने वाला है क्योंकि यहां बहुत तेज बारिश ओड़ी है देखोगा इस कितने तेज बारिश हो रही है पता नहीं यह बारिश कब रुकेगी मुझे इसके बाद अपना शूट भी करना है और अगर मैं लेट हो गई तो प्रॉबलम हो जाएगा मतलब मैं जादा वेट नहीं कर सकती हूँ बारिश रुकने का बस जल्दी से रुक जा अब मैं रेडी होने के बाद बहार जाओंगी उसके बाद शूट करेंगे अब मैंने फिर से चेंज किया है और उस वाली ड्रेस में शूट हो गया है अब मैंने चेंज किया है सिर्फ लास्ट सूरी है अभी बारिश हो रही है तो फरल तो हमने होटल में ही शूट कर लिया क्यूँकि हमारे पास कोई और ऑर आपशन नहीं था और अभी बारिश बंद हो जाएगी तो हम बाहार जाएंगे वहाँ शूट करेंगे जाला तेज बारिश नहीं हो रही बढ़ हाँ शूट बाहर करते हैं तो भीगी जाते हैं अब तो खीक हो गई है कुछ दिखाती हैं आपको कैमल में तो बारिश आ भी ने लिए हैं कोई बात नहीं शूट हमने कंप्लीट कर दिया है और अब हम आ गए हैं देहरदून और मैं जाओंगी शैली के पास उससे मिलने के लिए मैंने उसको बताया नहीं कि मैं आ रही हूं आज और देखो गौरव हाँ यह गौरव ही है हमें लेने के लिए आ गए हैं तो चलिए दिखाते हैं आपको लेह बाहे हैं तो चलिए आपको आपका भौर गार्व मिल्मिले के लिए इसे बंड़ टूराव हैं चलिए अच्प्स के लिए हैं जगलन की यहाँ िड़िए दोल्समाटी बढ़े हैं तो यहाँ चालिए तो गाइस मैं शैली से मिल चुकी हूँ और अब हम अपने घर जा रहे हैं धामपूर बाबस शैली को सप्राइज दिया था मैंने आज और अब जा रही है यह रोक रही है लेकिन हुझे जाना पड़ेगा कुछ काम है जरूरी फिर आउंगी दुबारा मिले के लिए अब हम पहले गौरब के पास जा रहे हैं उसके बाद हम बस के लिए जाएंगे बस में बैठने के लिए शैली सेड हैस टाइम क्यूंकि हम जा रहे हैं हम जाएंगे हैं